सुप्रभात बच्चों, आज हम कक्षा पाँच बी की और एक नए अध्याय गौतम बुद्ध के बारे में पढ़ेंगे। तो बच्चों, ये पिक्चर देखो, ये किसका पिक्चर है? ये पिक्चर गौतम बुद्ध का है। गौतम बुद्ध कौन थे? ना गौतम बुद्ध गौ, बुद्ध धर्म के प्रचारक थे। आज हम उनके बारे में पढ़ेंगे। तो गौतम बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। वो महाराजा शुद्धोधन और शुद्धोधन के पुत्र थे और उनकी माता का नाम मायावती था। वो सोलह साल की वर्ष आयु में उनका विवाह हो गया था। यशोधरा नाम के एक लड़की से उनका विवाह हुआ था और उन्हें राहुल नामक एक पुत्र की प्राप्ति हुई थी और बाद में उन्होंने घर बार सब त्याग करके गौतम बुद्ध के नाम से जाने गए और वो बुद्ध धर्म का प्रचार किए। तो बच्चों, आज हम गौतम बुद्ध के बारे में कुछ जानेंगे। तो पहले मैं पुस्तक पढ़ती हूँ, तुम ध्यान से देखो। तो गौतम बुद्ध राजा शुद्धोधन के पुत्र थे। उनका बचपन का नाम सिद्धार्थ था। सिद्धार्थ का मन लिख, खेलने कूदने में नहीं लगता था। वे अकेले बैठे बैठे कुछ सोचते रहते थे। उनके पिता ने छोटी सी उम्र में ही उनका विवाह कर दिया, पर सिद्धार्थ का मन दुनियादारी में ना लगा। वे घर बार और राज्य छोड़कर वन में चले गए। वहाँ उन्होंने तपस्या की, पर उन्हें शांति ना मिली। अंत में वे पीपल के वृक्ष के नीचे बैठकर ध्यान करने लगे। उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। वे बुद्ध कहलाए। उन्होंने जगह जगह जाकर उपदेश दिया। वे कहते थे, जीवों पर दया करो, हिंसा मत करो, अप, अपना मन साफ रखो। उन्होंने बौद्ध धर्म चलाया। बौद्ध धर्म दुनिया के कई देशों में फैला है। तो बच्चों, आज हम गौतम बुद्ध के जीवन में कुछ जीवन के बारे में कुछ जानेंगे। तो गौतम बुद्ध कौन थे? ना ये चित्र देखो, ये गौतम बुद्ध का चित्र है। वे राजा शुद्धोधन के पुत्र थे। गौतम बुद्ध किसके पुत्र थे? राजा शुद्धोधन के पुत्र थे। उनका पिता का नाम शुद्धोधन था और मैंने बोली थी कि माता मायावती था। उनका बचपन का नाम सिद्धार्थ था। गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? ना सिद्धार्थ था। सिद्धार्थ का मन खेलने कूदने में नहीं लगता था। तुम अब छोटे की उम्र में खेलते कूदते हो, मगर तुम्हारी उम्र में भी वो खेलने कूदने को पसंद नहीं करते थे। वे अकेले बैठे बैठे कुछ सोचते थे। जब बच्चे, उनके आयु के बच्चे खेलते थे, तब वो अकेले बैठ के कुछ कुछ सोचते थे। उनके पिता ने छोटी सी उम्र में ही उनका विवाह कर दिया। ये सब देखकर उनके पिता ने उनका छोटी ही से उम्र में उनका विवाह कर दिया। पर सिद्धार्थ का मन दुनियादारी में ना लगा। पर उनका विवाह सांसारिक जीवन, विवाह करने के बाद भी सांसारिक जीवन में उनका मन नहीं लगा।
वे घर बार और राज्य छोड़कर वन में चले गए। सिद्धार्थ क्या किया? सिद्धार्थ ने कि उनका विवाह में मन नहीं लगा, सांसारिक कार्य में मन नहीं लगा, इसलिए उन्होंने क्या किया ना, एक दिन घर द्वार और राज्य छोड़कर वो वन में चले गए। वहाँ उन्होंने तपस्या की। वहाँ जाकर वो तपस्या किए, पर उन्हें शांति ना मिली। तपस्या करने के बाद भी उनके मन को शांति नहीं मिला। अंत में वे पीपल के वृक्ष के नीचे बैठकर ध्यान करने लगे। अंत में उन्होंने क्या किया ना, पीपल के वृक्ष, पीपल मतलब क्या, तुम्हारा जो अश्वत्थ वृक्ष है ना, उसको पीपल के वृक्ष हिंदी में बोलते हैं। उस वृक्ष के नीचे बैठकर वो ध्यान करने लगे, मतलब क्या ना, तपस्या करने लगे। उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। बहुत दिनों तक ध्यान करने के बाद उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। वे बुद्ध कहलाए, वो बुद्ध के नाम से जाने गए। उन्होंने जगह जगह जाकर उपदेश दिया। वह जगह जगह जाकर घूम घूम कर लोगों को हाँ उपदेश दिए। वे कहते थे, जीवों पर दया करो, हिंसा मत करो। उनके उपदेश में क्या था ना, वो बोलते थे जीवों पर दया करो, हिंसा मत करो, अपना मन साफ रखो। मन अपना साफ रखने के लिए भी वो कहते थे। उन्होंने बौद्ध धर्म चलाया। बुद्धदेव कौन से धर्म चलाते थे ना, बौद्ध धर्म चलाते थे। गौतम बौद्ध धर्म दुनिया की कई दिशा में फैला। उनके समय में और उनके बाद में भी बौद्ध धर्म दुनिया के बहुत सारे देश में फैल गया। तो बच्चों, अब हम अभ्यास की ओर जाएंगे। अभ्यास में क्या दिया है देखो, एक नंबर क्वेश्चन में ना, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। एक नंबर में क में क्या दिया है ना, राजा शुद्धोधन के पुत्र कौन थे? उत्तर होगा राजा शुद्धोधन के पुत्र गौतम बुद्ध और सिद्धार्थ थे। गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था ना, सिद्धार्थ था। ख नंबर क्वेश्चन देखो, गौतम का बचपन का नाम क्या था? उत्तर होगा गौतम का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। गौ का क्वेश्चन देखो, सिद्धार्थ घर बार और राज्य छोड़कर कहाँ चले गए? उत्तर होगा सिद्धार्थ घर बार और राज्य छोड़कर वन में चले गए। घ का क्वेश्चन देखो, सिद्धार्थ के पिता ने क्या, सिद्धार्थ के पिता ने उनका विवाह कब कर दिया? उत्तर होगा सिद्धार्थ के पिता ने उनका विवाह छोटी से उम्र में कर दिया। नेक्स्ट देखो, वो का क्वेश्चन, वो का क्वेश्चन देखो, अंत में सिद्धार्थ ने कहाँ बैठकर ध्यान करने लगे? उत्तर होगा अंत में सिद्धार्थ ने पीपल के वृक्ष के नीचे बैठकर ध्यान करने लगे। चौ का क्वेश्चन देखो, गौतम बुद्ध ने जगह जगह जाकर लोगों को क्या उपदेश दिए थे? उत्तर होगा गौतम बुद्ध जगह जगह जाकर लोगों को जीवों पर दया करो, हिंसा मत करो, अपना मन साफ रखो आदि उपदेश दिया करते थे।
अब हम दो नंबर क्वेश्चन में जाएंगे। दो नंबर में क्या दिया है ना, सही वाक्य के सामने ठीक तथा गलत वाक्य के सामने रॉन्ग का निशाना लगाओ। क में क्या दिया है ना, बौद्ध धर्म दुनिया के कई देशों में फैला, ये ठीक होगा, इसमें सही लिखोगे। ख का देखो, अंत में सिद्धार्थ एक आम के वृक्ष के नीचे बैठकर ध्यान करने लगे, ये गलत होगा। ग देखो, गौतम का बचपन का नाम देवदत्त था, ये भी गलत होगा। घ देखो, गौतम गौतम राजा शुद्धोधन के पुत्र थे, ये ठीक होगा। म देखो, सिद्धार्थ का मन दुनियादारी में ना लगा, ये भी ठीक होगा। अब हम तीन नंबर क्वेश्चन में जाएंगे। तीन नंबर में क्या दिया है ना, नीचे दिए गए शब्दों में वाक्य में प्रयोग कीजिए। क में क्या दिए, फर्स्ट पहले क्या दिया है ना, खेलने कूदने। खेलने कूदने में तुम अपने मन से भी वाक्य बना सकते हो। तो क्या होगा बोलो ना, राम अपना सारा दिन खेलने कूदने में लगाता है, और भी बहुत सारे होंगे। नेक्स्ट क्या दिया है ना, ध्यान, बच्चों को पढ़ाई में ध्यान देना चाहिए। नेक्स्ट क्या दिया है ना, दुनिया, महात्मा गांधी का सम्मान पूरी दुनिया करती है। नेक्स्ट बचपन, बचपन जैसा अमूल्य समय कभी नहीं आता। नेक्स्ट विवाह, कल मेरे भाई का विवाह है। और भी तुम जो मन में चाहो वो वाक्य बना सकते हो। अब हम चार नंबर क्वेश्चन में जाएंगे। चार नंबर में क्या दिया है ना, नीचे दिए गए सही शब्द चुनकर रिक्त स्थान पूर्ति कीजिए। क में क्या दिया है, वे अकेले बैठे बैठे कुछ डैश रहते थे, क्या होगा ना, सोचते रहते थे। या ऊपर दिया है ब्रैकेट में दया, उपदेश, शांति, सोचते साहब, इससे लेकर हमको फिल इन the blanks को पूर्ण करना है। ख में क्या दिया है ना, बुद्ध ने जगह जगह जाकर क्या होगा ना, उपदेश दिए। अपना मन साफ रखो होगा, जीवों पर दया करो, पर उन्हें शांति ना मिली। तो बच्चों अब हम पाँच नंबर क्वेश्चन में जाएंगे। पाँच नंबर में क्या दिया है ना, नीचे लिखे अशुद्ध शब्द को शुद्ध करके लिखिए। ये अशुद्ध मतलब क्या, इसका वर्णन इधर उधर का हुआ है, मात्रा इधर उधर हुआ है, हमें इसे सही करके लिखना है। तो पहले क्या दिया है ना, चित्र, चित्र च में दीर्घ ही दिया है, यहाँ पर छोटा ही की मात्रा लगेगा। साप, स रंग हुआ है, उसे हम करेक्शन करेंगे। उम्र, म में रफड़ा की मात्रा लगेगा। वन, वन ब में वो होगा, ब नहीं होगा। पीपल, पीपल दीर्घ ही पीपल होगा। हिंसा, हिंसा हमारा छोटा ही की मात्रा होगा और अनुस्वार लगेगा। तो बच्चों आज मैंने तुम्हें गौतम बुद्ध के बारे में पढ़ाया। गौतम बुद्ध बौद्ध धर्म के प्रतिष्ठाता थे। वो गौतम बुद्ध के नाम से जाने गए। उनका बचपन का नाम क्या था ना? उनका बचपन का नाम सिद्धार्थ था और उनका एक बेटा भी हुआ था, उसका नाम भी राहुल था। तो बच्चा, बच्चों, आशा करती हूँ इस विषय को तुम सब अच्छे से समझे।